इस चैनल पर बहुत दिनों से जो है वीडियो नहीं डाला गया कि मैं एक्जाम भी प्रेवरेशन में लगा हुआ था मेरा बिटे का एक्जाम चल रहा था तो मैं वह पाल चला गया था देली से इसलिए मैंने कोई भी वीडियो नहीं बनाई कि वहां पर मेरे पास सिस्टम में ही था और आप लोग अगर एक बड़िया सा डिजाइनर बनना चाते हैं तो लिज आप लोग भी बीटेक करिए उसमें आपको बहुतर नौलेज मिलेगी और फिर आप उसको अच्छे से कल्गुलेशन करते हुए सॉलिडवर के ऊपर आप कंपोनेट को बना पाएंगे इसलिए मैं आप लोगों से ये रेक्वेस्ट करूंगा कि आप लो देखे हुए ही हम बीटेक में अड्मिशन लिए हुए हैं तो इसलिए आप भी किजिए ये आप करने से ना बहुत सारे आपको फायदे मिलेंगे सॉलिडवर के क्योंकि सॉलिडवर के एक ऐसी सॉफ़्वेर है जिसके अंदर जो आप स्टेडी करते हैं बीटेक में मैंने अब भी रियलाइज किया है इस चीज को तो जो भी आप एस्टेडी करते हैं उस साड़े को आप यहां पर आकर के अपलाई कर सकते हैं अब जो भी कोई भी पार्ट डिजाइन करना होगा आपको इस कैलकुलेशन की जरूरत होगी और जो एक वेल डिजाइन जो होते हैं एक आपको एक कलकुलेशन के जरिये भी बना करके दिखाएंगे जैसे गियर्स बनाना है तो उसमें हम कैसे एक्च्वल कैलकुलेशन कर सकते हैं गियर्स का विद फर्मूला तो इसलिए अब जो है हमारी चैनल पर बने रहिए और इस वीडियो को पूरा देखिए देखने की को पूरा देखिए और नहीं सब्सक्राइब किया होंगे तो आप सब्सक्राइब कर देंगे ठीक है और कभी बढ़िया होगा और इस वीडियो में जो है हम एक्सराइज नमर् नाइन लेकर कर आए हैं जिसमें एक चोटा से यह पार्ट है आप देख रहे हैं कि इसमें बीच म हमें भी होलो सेक्शन है और साइड से कट आउट है तो हम इसको कैसे बनाते हैं हम इस चीज़ को आज देखेंगे और मैं यहीं रेक्वेस्ट कुलूंगा सभी से कि आप बीटेक में प्लीज एडिमिशन ले लीजिए क्योंकि वहां से जाने के बाद आपको बहुत सारे ऐस चाहते हैं तो आपको कैल्कुलेशन करना आना ही चाहिए क्योंकि आप उसके अलावा आप एक डिजाइनर नहीं बन सकते आप एक मशीन को डेवलप नहीं कर पाएंगे क्योंकि उसके अंदर नहीं बहुत सारे के ज्रूरत होती है अगर मुझे बिम बनाना है तो इसके लिए ऐसले गोड़ रोल है इंजन बनाने हैं, तो फिस्टन की ऐसे ही नहीं होते हैं, कि उसमें कैसे भी हम होल कर दियो और बन गया ऐसा नहीं है, उस सारे में सारे कल्कुलेशन्स लगेंगे, और लगते हैं, उसलिए आप अपने स्टेडी पे भी ध्यान देते हुए, इस सौफ्ट्वेर का लाब उठा इस नहीं है, आपका, इंटर्व्यू में भी आपको basic questions ही पूछते हैं, कि आपको क्या आते हैं, basic ही आप पूछे लिए आप से, ठीक है, इसलिए आप बीटे कीजिए, और बीटे के साथ-साथ आप बहुत सारे knowledge को और गेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगें वो यह है, जो मैंने बनाया है, यह RLD cat tutorial, यह layout है मैरा, ठीक है, चलिए हम बनाते हैं िसमें आप देखेंगे यह Isometric View है यह राइट साड फ्रंट व्यू, टॉप यह बॉत्म व्हू हम आने सारे ग्लोवी मनाए ल। यह थर्ड एंगल प्रजेक्शन में है । हम आपको थर्ड एंगल प्रोजेक्शन भी बताएंगे स्लोली स्लोली जब हम प्रोजेक्शन बताएंगे तब यह देख लीजिए आप ऐसा हमें बनाना है इसका यूज़ पर ठीक है जबते हैं इसके बाद आप हम पहले फ्रंट बना लेते हैं ठीक है फ्रंट जब हम बना लेंगे तो सबसे पहले हम प्लेंट सेलेक्ट करते हैं और यह कुछ ऐसा एसकेच बनाते हैं फ्रंट से ठीक है हम यहां से स्टार्ट कर लेंगे कर लेंगे यहां से और ये इसका अच्छा अगर आपका यूनिट ठीक है तो आप यूनिट को चेंज नहीं किजिए अगर यूनिट ठीक नहीं है तो यहां पर IPS के जगर पर आप मिलेमेटर कर दीजिए ठीक है फिर से आप चलिए स्केज करते हैं इसकी डामेंशन पर चलिए हम यहां से इसकी डामेंशन करते हैं यह जो डामेंशन हमारा थर्टी है तो हम थर्टी ले ले गए और फिर आफ्टर देस यह जो हमारा डामेंशन है वह सिक्स्टी है यहां से यहां हम चलते हैं सेवेंटी सॉरी सेवेंटी है सेवेंटी है ठीक है यह आ गया इसके बाद यह हमारा वह है 60 तो हम 60 कर लेंगे यहां से और इसके जो dimensions है वह भी है 60 60 करेंगे हम तो यह आप देखेंगे कि यह जो है dimensions हमारा proper आ चुका है यहां पर 150 भी आ गए है अब हम क्या करते हैं यहां यहां पर इसकी और इसकी जो distance है वो 10 है ठीक है यह हमें offset में बनाएंगे तो यहां पर mention नहीं है यह फॉल्ट है तो हम चलते हैं offset करते हैं हम इसका offset कर लेंगे और reverse करेंगे और okay कर देंगे यह एक ऐसा बन गया इसके बाद हम चले लेंगे फीचर कमान extrude करेंगे तो आप अपने आप इजमेटरी ले लेंगे और फिर यहां पर मीड़ प्लिन सेलेक्ट करेंगे और फिर आप यहां पर जबाएंगे यह देखिए एक cut out बना हुआ है यहां पर करना है तो टॉप लेन पर है अब नीचे भी आएंगे यह देखेंगे कि हैंडरेट यहां से यहां डिस्टेंस है और यह कट-ई तो आल कट-उट है अफ्टेकित तोप से बॉटम तब का प्तों हम बनाएंगे अफ़ यहां पी लेगे इसको बनाएंगे यहां पर फी ठावेंगे लाइन लेंगे कुछ इस तरीके का जुमेट्री हम बना लेंगे और यह जब यह सब जो लाइन है हम इसको कनवर्ट कर लेंगे करेंगे तो यह सब्सक्राइट हो जाएगा अगर आपको यह कनवर्ट करना नहीं आता है तो आप हमारा जो है पिछला जो वीडियो है आप वो देखिए हम उसमें यह टूल्स बताए हैं कि हम किस तरीके से टूल्स का यूज़ करते हैं अब देखेंगे में हाईलाइट हो चुका है औले अविसमें डामेल सिल्समीं कर लेंगे यहां से यहां का जो डिशेंस से कर सकते हैं यह नहीं तो इसका एक जरिया है दूसरा तरीका एं आप जाएंगे अि आधो करेंगे डाफिल्सलेक्ट सब्सक्राइंगे पहले back चलते हैं अब यहाँ पर आप जाएंगे इसको 60 कर लेते हैं 60 अब यहाँ पर जाएंगे center line ले लेंगे और center line यहाँ की center है यह और इसकी जो line है हमारा 60 का उसका midpoint को select पर इसको horizontal कर लेंगे यह भी एक तरीका है इसको तो टिक करनेगा अब आप यहाँ पर स्फूणिंबे मन चुकिले हैं अब इसको करते हैं स्थूर्ड कट करेंगे हम टॉप्वाटम तो इस नियहीं कुछ करेंगे यह आफ टॉप्वाइगा तो इससा बन जाएगा भा ठीजे में अब सबस्दार चीजेगा क Herr हम ने जो बनाया ठीक है यह नहीं निए तो आप कैसे कर सकते हैं अब यहां पर चाइए यहां से लेंगे है अब जह सबना होगे हम देख के लिया हिए अब चिक्छा कॉजर जी कि हमारे ड्राइंड है तकि हम समत्राइन को perfect clear उभंटिक है ठीक है यह था आज के लिए ठीक है I hope कि आपको ठीक लगा होगा और प्लेज जो मैंने कहा आपको इस पर आप अमल किजिए तो जगा बढ़िया होगा यह का प्रोफिशनल डिजाइनर की दिए ठीक है चलिए आज की वीडियो में इतना ही और अब जो है आपको प्रॉपर वी झानक केपक लिए झाउ है झाली की प्रोफिया है आपको वीड़िया है नग्योखरी आपको बढ़ने की बढ़िया है